दोस्तों आपने मेंटोस का वो आड़ तो देखाई होगा जिसमें गधा आराम से ठेले गारी पर सवार होता है और एक आदी मानव अपने गले में रस्टी डाल कर उसकी गारी को खीच रहा होता है वो बुद्धी हीन आदी मानव उस गधे को दद्दू कहकर बलाता है फिर ए मानव मेंटोस खा लेता है और वहोश यहार बन जाता है जिसके बाद वह पेड़ की टहनी तोड़कर उससे अवजार बनाता है शिकार करता है और फिर आविशकार करता है और आखिर में अपने दद्दू यानि उस गध्धे को अपना गुलाम बना लेता है ठीक उसी तरह जिस तरह गध्धे ने उसे बनाया था पर सूचने वाली बात यह है कि क्या सच मुछ में मनुष्यों का क्रमिक विखास इतना आसान था जवाब है नहीं मानव कब और किस रूप में अस्तित्व में आया मानव ने किस तरह खुद को विपरीत परिस्तितियों से बचाय रख कैसे बना इनका समाज ऐसे तमाम सवाल हैं जिनके जवाब आज किस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं वीडियो काफे इंट्रस्टिंग होने वाली है तो आप हमारे साथ एंड तक बने रहें दोस्तों मॉडर्न डिस्कवरीज से यह पता चलता है कि इस प्रत्वी प जड़, फल, फूल, पत्यों और कंद मूल खाता था पर जब उसने बड़े जानवरों को अपने से चोटे जानवरों को मार कर खाते हुए देखा तो मानव ने भी शिकार करना सीख लिया और अब वो भी चोटे जानवरों को मार कर उनका कच्चा मांस खाने लगा अब सारा दिन मानव अपने शिकार की खोज में इधर उधर बटकता रहता था और रात होने पर पेड़ पर चट जाता था ताकि जंगली जानवरों से अपनी सुरक्षा कर सके इस तरह समय बीतने लगा मौसम परिवर्तन हुए और गर्मी के बाद बरसात और फिर ठंड आई ऐसे समय प पेड़ों से उतर कर गुपाओं में रहना शुरू कर दिया दिरे दिरे यह वानर जैसा मानव विकास करता गया कहते हैं कि जब मानव ने पेड़ों पर उचाही पर लगे फलू को देखा तब उसे तोड़ने के लिए वा धीरे धीरे अपने शरीर को बैलन्स करते हुए चा उदने पकड़ने और उठाने का काम सीख लिया जब मानव अपने पैरों पर खड़ा हुआ तो उसे दूर तक दिखाई देने लगा था इसलिए अब वा अपने चारों और के द्रिश्चे को देखने के लिए अपने पूरे शरीर को घुमाने के बजाए सिर्फ अपने गर् लंबाई में हैं चार फिट तक होती थी लेकिन समय के साथ जब इनका विखास हुआ तो ना सर्फ इनकी लंबाई बढ़ी बलकि इनके दमाग का साइज भी बढ़ा और अब दिमाग का साइज जब बढ़ा तब मानव के सूचने समझने की श्रक्ती भी विक्सित होने लगी अब वह पीट के बल सोने लगे वह चलते हुए भूजन करने लगे उन्हें रोने और हसने की आवाज में अंतर समझाने लगा अब मानव अपनी मूल भूत जरूर तो जैसे भूजन आवास और सुरक्षा के बारे में सोचने लगा क्योंकि उस समय तेंदुआ ही एक ऐसा मा पर चड़कर उनका शिकार कर लेता था खुद के बचाव के लिए उनके पास ना तो कोई हथियार था और ना ही उनका कोई साथी दिरे दिरे मानव को यह समझ में आ गया कि या केले जंगली जानवरों का मुकाबला नहीं कर सकते इसलिए अब मानव जुंड में रहने लगे मानव ने अवजार के रूप में सबसे पहले लकड़ी, जानवरों के हड़ियों, सिंगों, धार-धार नुकीले पेड़ों का इस्तिमाल किया समय के साथ उन्होंने पत्थर के भी अवजार बनाए, अवजारों के दम पर ही मनुष्य ने शिकार करना सीखा अवजारों से अवजार बनाना सीखा, और सबसे महत वपून अवजारों से अपने ज़्यादा ताकतवर जंगली जानवरों से खुद का बचाव करना सीखा अगर मनुश्य खुद का बचाव नहीं कर पाता तो उसका हजारों साल से से धर्ती पट्र के रहना असंभव था एक बार जब एक मानव एक पत्थर को दूसरे पत्थर के उपर घसकर उसके आजार बना रहे थे तभी उसमें से एक जोरदार चिंगारी निकली और उसी चिंगारी से पास के सूखे घास फूस में आग लग गई उस समय मानव को कुछ समझ नहीं आया कि ये अजीब से दिखने वाली गरम चीज़ क्या है बडर कर अपने जुन्ड के लोग के पास भागता है और उन्हें जाकर इस में चितर घटा के बारे में बताता है जब तक वो वापस आये आग को देखने तब तक वा आग बुच चुकी थी जिसके बाद सब निराश हो कर लोट गए लेकिन एक तिन फिर अचानक से तेज गरमी की वज़ा से जंगल में आग लग गई जिससे बहुत सारे जानवर जुलस कर मर गए बाद में जब आग बुची और मानव जंगल में गए तब उन्होंने जले मरे हुए पशूँ के मांस को खाया जिसका स्वाद उन्हें काफी बहतुरीन लगा और तब उन्हें समझ में आया कि ये वे चित्र से दिखने वाली चीज उनके लिए किसी खजाने से कम नहीं है अब वो पत्थरों को आपस में टकरा कर आग ज़ाने लगे और फिर उस आग में मांस को भून कर खाने लगे इस आग का इस्तिमाल सर्दियों में वो खुद को ठंड से बचाने के लिए और अंधेरे में उजाला करने के लिए भी करने लगे दोस्तों जैसे जैसे समय बीटता गया मानव ने पशुपालन के साथ साथ कृशी करना भी सीख लिया मानव जब भी कोई फल खाता तो अंजाने में ही उसके बीजों को अपने आसपास फेक देता था जो समय के साथ पेड़ में तबदील हो जाता था जब मानव ने इस चीज पर ध्यान दिया तो वो जान बूझ कर दूर दराज के शित्रों से अपने मन पसंद फल को तोड़ कर लाते और उसके बीजों को अपने आसपास फेक देते जिससे समय के साथ वहाँ बीज पेड़ बन जाता लेकिन यहां मानव के लिए एक चीज काफी शौकिंग थी उनके द्वारा फेके हुए बहुत से वीज पनपते नहीं थे और उन्हें इसका कारण उस समय समझ नहीं आता था पर जब समय के साथ मानव थोड़े और विक्सित हुए तब उन्हें समझ में आया कि इन बीजों के पनपने के लिए मिठी के साथ साथ बाने की जरूरत पड़ती है और इस तरह से मानव नदियों के आसपास जोपड़ी बना कर रहने लगे ताकि उनके लगाय हुए बीज पेड़ बन सके और उन्हें अपने खाने के लिए इधर उधर भटकना ना पड़े एक दिन जब एक मानव एक पहार के नीचे बैठा हुआ था तब ही पहार की चोटी से लड़कता हुआ एक बड़ा लगड़ी का लठ़ा नीचे जमीन पर आगरता है दोस्तों यहीवा घटना थी जिसे देखकर आदी मानव को सबसे पहले लगड़ी के पहिये को बनाने का खयाल आया पहिया बनाने के बाद उन्होंने अपने पालतु पशूँ की मदद से गारी बना ली जिससे अब उनके लिए अपने सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना काफी आसान हो गया एक दिन जब एक मानव लकड़ी के लट़े से पहिया बना रहा था तब ही लकड़ी का लट़ा उसके हाँस से फिसल कर पास की नदी में गर जाता है और वो तैरने लगता है जब मानव ने लकडी के लट्टे को पानी में तैरते देखा तो इसे देखकर उनके दिमाग में एक आईटी आया और उन्होंने कई सारे लट्टों को एक साथ बांद कर पानी में तैरने के लिए छोड़ दिया और उनके लिए खुशी की बात यह थी कि उनके द्वारा पानी में फेके गए ये सबी लट्टे मज़े से पानी में तैर रहे थे अब उनमें से किसी एक ने अपना दिमाग लगाया और पानी में तैर रहे लट्टों के उपर अपना कुछ समान रख दिया और वह समान भी बिना डूबे आसानी से लठे के मुदब से तैरने लगा जिसके बाद मानव खुद लठे पर चड़कर नदी पार करने लगे दोस्तो ये कहना गलत नहीं होगा कि यहीं से नाव जैसी चीज अस्तत्वों में आई और नाव के आने के बाद मानव अब आसानी से नदी पार करने लगे दोस्तो पहिय और नाव बनानी के बाद मानव ने मिट्टी का बरतन बनाना भी सीख लिया और धीरे धीरे ये मानव अपने जरूरत की सारी चीजों को एकठा करता गया और हम कह सकते हैं कि बंदर से इवाल्ब हुए इस मानव ने लगातार अपने विखास पर काम किया और दीरे दीरे ये जान गया कि धरती पर उसे किस तरह से रहना है और अपना जीवन विकसित करना है कैसे खुद के लिए भूजन और पानी की विवस्था करनी है और किस तरह से खुद का बचाव करना है तो दोस्तो आज के लिए फिलहाल इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और कॉमेंट के साथ शेयर भी करें और इस तरह के और भी अमेजिंग और इंट्रिस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें थैंक्स पर वाचिंग